नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वक्ता। आज सवाल जिहादी गैंग की नापाक हरकत पर सुलगाएंगे, जिससे ओवैसी, शादाब चौहान, सबा नकवी, मुफ्ती नदीम जैसे कट्टरपंथी बौखला उठेंगे। जिहादी गैंग PFI भी भुन जाएगी, क्योंकि इस PFI ने ही पर्दे के पीछे से हिंसा भड़काने का घिनौना खेल खेला था। अब बड़ी खबर आ रही है कि कानपुर हिंसा मामले में गिरफ्तार हुए Zafar Hashmi Fans Association के कई मेंबर PFI के Hit Squad के सक्रिय मेंबर भी थे। सूत्रों के मुताबिक Hit Squad दस्ता भारत में सांप्रदायिक हिंसा जैसी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए बनाया गया है, जिससे सवाल सुलग रहे हैं।
क्या देश में हिंसा फैलाने के लिए संगठन काम कर रहा है? क्या Hit Squad को राजनीतिक सपोर्ट मिल रहा है? कौन मोदी विरोधी गैंग का समर्थन कर रहा है? क्या अब मोदी विरोधी गैंग पर योगी एक्शन लेंगे? क्या ओवैसी जैसे लोगों पर चलेगा योगी का बुलडोजर?
कानपुर में आए दिन PFI को लेकर नए नए खुलासे हो रहे हैं, जो एक बड़ी साजिश की परतें को खोल रहा है। उससे ये सवाल उठने तो लाजमी हैं, क्योंकि मोदी विरोधी गैंग देश में बड़ा बवाल करने की फिराक में लगी हुई है। इस बात का खुलासा PFI के Hit Squad के सक्रिय मेंबर्स ने कर दिया है और इन लोगों का कनेक्शन हिंसा के Mastermind Zafar Hashmi Fans Association से है। ऐसे में अब आप सोच रहे होंगे कि ये Hit Squad क्या है, Hit Squad PFI के लिए कैसे काम करता है, तो चलिए बताते हैं। दरअसल Hit Squad इस प्रतिबंधित संगठन की रीढ़ की हड्डी है, जिसे बिना सामने आए हुए ही भारत विरोधी किसी भी आंदोलन को देश की तबाही के मुकाम तक पहुंचाने का जिम्मा सौंपा गया है। खुफिया विभाग भी इसको लेकर कई बार अलर्ट जारी कर चुका है। ये बात भी कही जाती है कि PFI के पास मौजूद उसका Hit Squad देश में कानून व्यवस्था दुरुस्त रखने के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा अक्सर साबित होता रहता है, यानी बवाली गतिविधियों में इसका नाम सबसे पहले आता है। अब कानपुर हिंसा में इसका रोल सामने आया है और इसका कनेक्शन Hashmi की एसोसिएशन से जुड़ा हुआ है। Hashmi के पास मिले दस्तावेजों से ये बड़ा खुलासा हुआ है। दस्तावेजों में विरोध की एक सौ इक्यावन विभिन्न शैलियों को दिखाया गया है, जिससे ये भी खुलासा हुआ कि Hashmi कानपुर मामले में गिरफ्तार अंशाद बसुद्दीन के भी संपर्क में था। अंशाद बसुद्दीन को यूपी एटीएस ने आईईडी के एक पिस्तौल और जिंदा कारतूस के साथ गिरफ्तार किया था। अरशद बसुद्दीन के अकाउंट में PFI के जरिए पैसे भेजे गए थे। तो वहीं दूसरी तरफ जांच में मास्क ट्रेडिंग की आड़ में एक करोड़ रुपए भी शुरुआत में मिलने की बात सामने आई।
बताया गया कि हवाला के जरिए पैसों का ट्रांजैक्शन एक दूसरे आरोपियों के जुड़ने की कड़ी बनी थी। डी टू गैंग में भी इसी वजह से इस एसोसिएशन में शामिल हुआ था। यानी कि धीरे धीरे जो गिरफ्तारियां हो रही हैं उनकी एक दूसरे से कड़ियां जुड़ रही हैं, नए नए खुलासे हो रहे हैं। हर एक पत्थरबाज से PFI का कनेक्शन निकल रहा है। ये खुलासे यही बयां कर रहे हैं कि यूपी में PFI ने ही बवाल करने की प्लानिंग की थी। इससे पहले भी पुलिस ने PFI से जुड़े तीन लोगों को गिरफ्तार किया था, जिन्होंने इस हिंसा को भड़काने की, पत्थरबाजी करने की हर एक करतूत को उगल दिया था। और ये वही लोग हैं जिन्होंने सीएए एनआरसी विवाद में भी लोगों को भड़काया था, बवाल करवाया था, जिसके आरोप में ये जेल भी जा चुके हैं। ये तीनों Hayat Zafar Hashmi के संपर्क में थे। बाजार बंदी बवाल को लेकर आपस में लगातार बातचीत कर रहे थे, जिसके इलेक्ट्रॉनिक साक्ष्य जुटाए गए हैं। अब ऐसे में सवाल यही है कि क्या देश को सुलगाने के लिए एक बड़ा नेटवर्क एक्टिव हो रखा है जो लगातार मोदी योगी के खिलाफ साजिशें रचता रहता है, और क्या मोदी विरोधी नेटवर्क को राजनीतिक पार्टियों का सपोर्ट मिल रहा है? क्योंकि जिस तरह से गिरफ्तारियां लोगों के फोन से कुछ व्हाट्सएप ग्रुप मिले हैं, उनके एडमिन सपा नेता मिले हैं, साथ ही मास्टरमाइंड हयात का कांग्रेस कनेक्शन भी सामने आया है और इन व्हाट्सएप ग्रुप में हिंदुओं के खिलाफ जहर उगलने जैसी तमाम बातें कही गई हैं। तो उससे तो शक की सुई उसी ओर मुड़ रही है कि क्या राजनीतिक शरण से तो जिहादी गैंग फल फूल तो नहीं रहे। खैर, इसका खुलासा भी जांच के बाद हो जाएगा। अब जांच हयात की ही नहीं बल्कि उसके ऊपर बैठे आका की भी होनी चाहिए। कहीं बाहर बैठे ये मुस्लिम देश ही तो नहीं हैं जो भारत के खिलाफ साजिश बुन रहे हैं, क्योंकि जैसे ही हिंसा के बाद जिहादी गैंग पर हंटर चला, वैसे ही ये मुस्लिम देश नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल को लेकर बौखलाने लगे, अरब तिलमिलाने लगा। लेकिन अब मोदी आगे की जांच करवाएंगे तो ऐसे में ये देश ही बेनकाब होंगे, क्योंकि मोदी जल्दबाजी में नहीं बल्कि हर काम आराम से करना जानते हैं। तो अब बारी उन भोपुओं पर शिकंजा कसने की है जो भारत के खिलाफ फन फैला रहे थे। आपने देखा भी होगा, कार्रवाई का सिलसिला यूपी से लेकर दिल्ली तक शुरू हो गया है। हिंदुओं के खिलाफ जहर उगलने वाले असदुद्दीन ओवैसी, शादाब चौहान समेत नौ लोगों पर केस दर्ज किया गया है। ओवैसी तो अब बुरे फंस चुके हैं। हिंदुओं के खिलाफ लगातार नफरती बयान देने, शिवलिंग पर भड़काऊ बयानबाजी करने पर उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई है। अब ऐसे में यूपी में भी ओवैसी जैसे भड़काऊ नेता फंसने वाले हैं। योगी ने भी इस जिहादी गैंग पर हंटर चलाने का प्लान तैयार कर लिया है। सबसे पहले यूपी में कोई नपेगा तो वो है ओवैसी। ओवैसी पर यूपी में जल्द बड़ी कार्रवाई की प्लानिंग हो रही है, यानी ओवैसी पर योगी का बुलडोजर चलाने की, क्योंकि योगी की पुलिस इस तरह के भड़काऊ नेताओं पर अब ताबड़तोड़ एक्शन ले रही है। अब तक पचपन से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। तो वहीं अब जिलाधिकारी ने भी स्थिति को लेकर बड़ी बैठक की है। जुमे को लेकर इलाके में धारा एक सौ चौवालीस लागू कर दी गई है ताकि अब कोई भी बवाल ना हो सके। अगर कोई ऐसा करना की सोचे भी तो उसके इरादों पर मौके पर ही चकनाचूर किया जा सके।
इसके लिए बाकायदा पुलिस की टीमें हाई अलर्ट पर भी रहेंगी। तो वहीं अब बात हिंसा की कार्रवाई में आए नए ट्विस्ट की करते हैं। पुलिस को एक और सीसीटीवी हाथ लगा हुआ है। इस फुटेज में पत्थरबाज जमकर तोड़फोड़ मचा रहे हैं, साथ ही दुकानों से सामान भी लूटते दिखाई पड़ रहे हैं। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि हिंसा करने वालों ने एक बाइक को पूरी तरह से तोड़ डाला। वीडियो में यह भी देखा जा सकता है कि हिंसा करने वाले ज्यादातर कम उम्र के लड़के हैं, जिन्हें भड़काकर और उकसाकर उपद्रव फैलाने की साजिश रची गई। खैर, इतना वीडियो सामने आ रहे हैं, नए पत्थरबाज दिखाई दे रहे हैं, उसी के आधार पर पुलिस की धरपकड़ की सूची अपडेट होती जा रही है। अब इन लोगों से ये भी पूछताछ की जाएगी कि आखिर किसने इन्हें भड़काया, किसने इन्हें पत्थर थमाया और कौन है जो इन्हें हिंसा फैलाने के लिए फंडिंग कर रहा है, क्योंकि कानपुर हिंसा का विदेशी फंडिंग का एंगल भी काफी चौंकाने वाला है। सूत्रों की माने तो हिंसा के आरोप में गिरफ्तार Hayat Zafar Hashmi की संस्था को पैसे विदेशों से भेजे गए थे और तीन बैंक अकाउंट्स के जरिए करोड़ों की लेन देन की गई थी। ये तीनों ही अकाउंट्स 2019 में खोले गए थे और फिर करीब तीन साल के भीतर इनके जरिए करोड़ों रुपए के ट्रांजैक्शन किए गए। एक खाते में अभी भी एक करोड़ सत्ताईस लाख रुपए बचे हैं, जबकि बाकी के दो खातों में सिर्फ ग्यारह लाख रुपए बाकी बचे हैं। तो अब इन्हीं पैसों का हिसाब लिया जाएगा कि कैसे हयात के जरिए इन लोगों तक पैसों का बंदरबाट हुआ। इसके साथ ही कानपुर हिंसा मामले में गिरफ्तार PFI के तीन सदस्यों के बैंक खातों की भी जांच होगी, जिससे सारा राज बाहर आ जाएगा। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। कल फिर नए सवालों के साथ पेश होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV.